हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों को क्लास नाइन्थ की जो ये लेटेस्ट एडिशन की आपके पास RD Sharma की बुक है ना, इसका हम चैप्टर नंबर टेन कर रहे हैं lines and angles इस बुक से, जो कि एनसीईआरटी में हमारे पास चैप्टर नंबर सिक्स है, है ना। एनसीईआरटी से तो कंप्लीट है, plus extra questions, case study वगैरह सब अपलोड है इस चैप्टर की। तो अब हम RD Sharma के इसके एग्जाम्पल्स प्लस एक्सरसाइज साथ साथ कर रहे हैं। तो आज मैं आप लोगों को Example 24 यहाँ कराने वाली हूँ। देखो क्वेश्चन में आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, पेज नंबर ट्रिपल टू पे है ये आपकी बुक में। आपसे कह रहे हैं इन फिगर 10.100, ये फिगर आपको गिवन है। ए बी जो है वो डी ई के पैरेलल है, ये गिवन है। प्रूफ करना है आपको यहाँ पर angle A B C plus angle B C D जो है वो किसके बराबर है, 180 प्लस एंगल सी डी ई के। एक बार यहाँ ध्यान से समझो, ए बी सी ये वाला angle, B C D, B C D ये वाला एंगल किसके बराबर है, 180 प्लस सी डी ई, सी डी ई इस वाले एंगल के बराबर है 180 प्लस में। क्लियर हो गया क्वेश्चन, क्लियर हो गया क्या गिवन है और क्या प्रूफ करना है। अब यहाँ पर देखिए, इसमें ना थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन आपको करनी पड़ेगी। कैसे, आप क्या करो, यहाँ पर सी पॉइंट से एक लाइन को ड्रॉ करो जिसको मैंने यहाँ पर एफ नाम दिया है। लेकिन जो ये मैंने सी एफ ड्रॉ किया है ना, ये ए बी और ई डी दोनों के पैरेलल है। तो मैंने यहाँ कंस्ट्रक्शन में लिख दिया साथ के साथ, draw C F parallel to A B and E D, ठीक है ना। प्रूफ में मुझको क्या करना है, यहाँ पर angle A B C plus angle B C D बराबर में 180 प्लस में एंगल सी डी ई, ये मुझे प्रूफ करना है। अब अपना सॉल्यूशन यहाँ पर देखो। सबसे पहली बात, मैंने इन्हें नाम दिया, इसे एंगल वन नाम दे दिया और इसको एंगल टू नाम दे दिया, क्योंकि यही एक एंगल है जो दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया, ठीक है। अब अगर आप यहाँ ध्यान से देखो तो जो आपका ए बी सी है, ये वाला एंगल प्लस एंगल वन जो है, ये तो 180 के बराबर है। क्यों ये 180 के बराबर है? क्योंकि ये को इंटीरियर एंगल्स हैं। कैसे? आपने ए बी सी एफ के पैरेलल बताइए, ऊपर रीजन में लिख दो सी एफ और ए बी जो है वो पैरेलल है, इसलिए ये को इंटीरियर एंगल्स हैं, ठीक है ना। और साथ के साथ जो आपका एंगल टू है वो इस एंगल के इक्वल होगा, इस वाले एंगल के, जिसका नाम है मेरे पास यहाँ पर सी डी ई। क्यों? एक तो ये ऑल्टरनेट एंगल्स हैं इसलिए, और ऑल्टरनेट एंगल्स ये इसलिए हैं क्योंकि जो सी एफ है वो मैंने किसके पैरेलल बनाई है, ई डी के पैरेलल बनाई है, इसलिए ये ऑल्टरनेट एंगल्स और इक्वल है। तो इस पूरे को मैंने फर्स्ट माना और इस पूरे को मैंने सेकंड माना, ठीक है। मैंने क्या किया, दोनों इक्वेशंस को यहाँ ऐड कर दिया, एडिंग इक्वेशन 1 एंड 2। तो इक्वेशन 1 लेफ्ट साइड को लेफ्ट साइड पे ही ऐड करना देखो, और राइट साइड को राइट साइड पे ऐड करना। तो राइट साइड तो अब आगे और ऐड होगी नहीं, ये तो एज इट इजी लिख दी मैंने। एंगल 1 प्लस एंगल 2 मिलके एक पूरा एंगल बना रहे हैं, ये वाला सी वाला, जिसका नाम है बी सी डी। तो इन दोनों की जगह मैंने बी सी डी लिख दिया, और आपको प्रूफ भी तो यही करना था, हो गया प्रूफ, हेंस प्रूफ्ड। क्लियर है? सिर्फ एक छोटी सी कंस्ट्रक्शन करनी थी, और अगर आपको प्रॉपर्टीज़ पता है कि जो पैरेलल लाइंस की क्या प्रॉपर्टीज़ होती है तो आप इस क्वेश्चन को बहुत आसानी से कर सकते हो। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट ऐसे ही किसी एक क्वेश्चन के साथ। इसमें कहीं दिक्कत लगे कमेंट करके ज़रूर पूछना। वीडियो अच्छी लगे आप इसे लाइक ज़रूर करना, फ्रेंड्स के साथ भी इन वीडियोस को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया हुआ है तो एक बार चैनल को भी जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.